Loksabha चुनाव के दौरान से ही Congress नेता Rahul Gandhi Modi सरकार और BJP के खिलाफ कई आरोप लगा रहे हैं, लेकिन अब PM Modi ने ऐसा प्रहार किया है जिसके बाद Rahul Gandhi के मंसूबों पर पानी फिर गया है। दर्शकों, Agniveer योजना एक ऐसी योजना है जिसने देश की तीनों ही सेनाओं के नक्शे को ही बदल दिया है। Agniveer योजना से देश की सेनाओं की औसत उम्र में तो कमी आई ही, साथ ही साथ देश की सेना में नए जोश का भी सृजन हुआ है। जो बच्चा आज Agniveer में जाएगा उसका वर्तमान तो सुनहरा होगा ही, भविष्य भी स्वर्णिम होगा, क्योंकि जब वो सेना से बाहर भी आया तो कई राज्यों की सेवाओं में उसे आरक्षण तो मिलेगा ही, साथ ही साथ उसे आर्मी छोड़ बाकी सेनाओं में भी आरक्षण मिलेगा। भारत आज विकसित भारत की बात कर रहा है तो उसकी योजनाएं भी विकसित देशों जैसी होनी चाहिए। देश के रक्षा मंत्री खुद संसद में कह चुके हैं कि विश्व के कई विकसित देशों में ऐसी योजनाएं सफलतापूर्वक काम कर रही है। पहले Rahul Gandhi को संसद में डांट पड़ी थी भ्रम फैलाने के कारण, और अब तो PM Modi ने जो कहा है उससे तो Rahul Gandhi के मंसूबों पर पानी ही फिर गया है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Loksabha चुनाव से लेकर सरकार बनाने के बीच विपक्ष लगातार Agniveer के मुद्दे पर सरकार को बैकफुट पर धकेलने की कोशिश में जुटा है। 18वीं Loksabha के गठन के बाद संसद के पहले सत्र में Congress नेता Rahul Gandhi इस मुद्दे पर आक्रामक नजर आए। इस मुद्दे पर विपक्ष के लगातार विरोध के बीच PM Modi ने इस संबंध में सरकार का रुख साफ कर दिया है। PM Modi ने Agniveer को लेकर विपक्ष को आड़े हाथों लिया। PM Modi के रुख से ये साफ हो गया है कि Rahul Gandhi की मंशा तो पूरी नहीं होने जा रही है। PM Modi ने अग्निपथ योजना को सेना की तरफ से किए गए आवश्यक सुधारों का एक उदाहरण बताया। PM Modi ने विपक्ष पर सेनाओं में औसत आयु वर्ग को युवा रखने के उद्देश्य से शुरू की गई इस भर्ती प्रक्रिया पर राजनीति करने का आरोप लगाया। PM Modi ने कारगिल युद्ध में जीत की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित कारगिल विजय दिवस पर अपने संबोधन में कहा कि कुछ लोग राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े एक संवेदनशील मुद्दे पर भी राजनीति कर रहे हैं। वहीं PM Modi ने उन दावे को भी खारिज कर दिया कि पेंशन के पैसे बचाने के लिए अग्निपथ योजना शुरू की गई थी। PM Modi ने कहा कि वे अग्निपथ योजना का विरोध कर रहे हैं, जिसका उद्देश्य हमारे सैनिकों को युवा और युद्ध के लिए तैयार करना है। वे कहते हैं कि अग्निपथ योजना Narendra Modi द्वारा पेंशन बचाने के लिए शुरू की गई है। PM Modi ने कहा कि ऐसे लोगों की सोच से भ्रम होता है। उन्होंने कहा कि जरा कोई मुझे बताए कि आज Modi के शासनकाल में जो भर्ती होगा, क्या आज ही उसको पेंशन देना है? उसको पेंशन देने की बारी तो 30 साल बाद आएगी। Modi उस समय 105 साल का होगा, उसके लिए Modi आज गाली खाएगा। क्या तर्क दे रहे हैं? सेना की तरफ से किए गए जरूरी रिफॉर्म का एक उदाहरण अग्निपथ स्कीम भी है।
अग्निपथ स्कीम से देश की ताकत बढ़ने के साथ ही हमें सामर्थ्यवान युवा भी मिलेंगे। विपक्ष पर निशाना साधते हुए PM Modi ने कहा कि कुछ लोगों सेना के इस रिफॉर्म में भी अपने व्यक्तिगत स्वार्थ में राजनीति कर रहे हैं। अब PM Modi के इस बयान से एक चीज तो साफ है कि Congress पार्टी और उसके नेता Rahul Gandhi की अग्निपथ को खत्म किए जाने की मांग तो पूरी नहीं होगी। हालांकि Congress ने अपनी चुनावी घोषणा पत्र में सरकार में आने पर अग्निपथ योजना को खत्म करने का वादा किया था। सरकार के गठन के बाद भी Rahul Gandhi लगातार ये बात कह रहे हैं कि सत्ता में आने पर Congress सेना में भर्ती की स्कीम को खत्म कर देगी। Congress का कहना है कि PM Modi अग्निपथ योजना को लेकर सरासर झूठ बोल रहे हैं। इस योजना को लेकर युवाओं में रोष है और Congress इस मांग पर कायम है कि इसे तत्काल निरस्त किया जाना चाहिए। दर्शकों, असल में Congress और उसके नेता चाहते ही नहीं है कि भारत विकसित बने, क्योंकि आप खुद ही सोचिए, अगर वो चाहते कि भारत का विकास हो तो फिर क्यों इंदिरा गांधी भी गरीबी हटाओ का नारा देती थी और आज भी Congress यही नारा दे रही है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।